Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. So friends, आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं एमसीसी का जो आप लोगों का STRAY VACANCY ROUND का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, उसकी क्या क्लोजिंग CUT-OFF रही है, और साथ साथ आपके एमसीसी के रिजल्ट के साथ एक नोटिस भी डिक्लेयर किया गया है, क्योंकि ये अभी आपका प्रोविजनल रिजल्ट है। अगर रिजल्ट में कोई चेंजेस नहीं होंगे तभी आपका फाइनल रिजल्ट कंडक्ट होगा। और साथ साथ एमसीसी में आप लोगों को कल एमसीसी की वेबसाइट पे वेकेंट सीट मैट्रिक्स आई थी कि STRAY ROUND की कितनी सीट्स काउंसलिंग के लिए अभी अवेलेबल हैं। उन सीट्स की भी हम बात करेंगे कि हमारी जो सीट्स अवेलेबल हैं उनमें से कितने सीट पे अभी जो हमारी काउंसलिंग है वो डन हो गई है। और सबसे मेन हमारा कि क्या अब हमारा जो SPECIAL STRAY VACANCY ROUND, जैसे कि लास्ट ईयर हमारी सीट बची थी तो SPECIAL STRAY VACANCY ROUND भी कराया गया था, तो इस साल वो होगा या नहीं होगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं नोटिस से। तो देखिए ये आपके एमसीसी की वेबसाइट पे रिजल्ट के साथ जो नोटिस आया है इसमें आपका यही मेंशन है कि जिन कैंडिडेट को सीट अलॉट हो गई है और उन्हें अभी कोई अपनी सीट में कुछ क्वेरी है, क्वेरी इन द सेंस आप लोगों को जो सीट अलॉट हुई है सीट वही रहेगी, लेकिन अगर आप लोगों ने एमबीबीएस लगाया था और साथ में आपने बीएससी नर्सिंग और बीडीएस के भी ऑप्शन चूज़ किए थे तो उसमें थोड़ा सा कुछ मिसमैच हो गया है, तो उस कंडीशन में आप लोग एमसीसी की वेबसाइट पे मेल कर सकते थे। आज 11 AM तक की सिर्फ टाइमिंग थी आप लोगों की। अभी ये प्रोविजनल रिजल्ट है। अगर उन लोगों को एमसीसी की वेबसाइट पे, एमसीसी के मेल आईडी पे ज़्यादा उन लोगों को मेल रिसीव हुई होंगी तो अलॉटमेंट जो आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है उसमें चेंजेस किए जाएँगे, अदरवाइज आप लोगों के रिजल्ट में चेंजेस नहीं होंगे। वही रिजल्ट फिर आपका फाइनल यहाँ पे कंसिडर्ड हो जाएगा। इस नोटिस में आपका यही मेंशन है। और हम बात कर लेते हैं अलॉटमेंट लेटर कब डाउनलोड होगा। तो देखिए अलॉटमेंट लेटर जो डाउनलोड होता है हमारा, वो जब रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है फाइनल रिजल्ट, तो उसके 24 आवर्स के अंदर अंदर लिंक एक्टिव हो जाता है। लिंक आपका जहाँ से आप लोगों ने काउंसलिंग का प्रोसेस किया था वहीं पे जाके आपको अपना आईडी पासवर्ड मेंशन करना होता है, अलॉटमेंट लेटर आप लोगों को अपना डाउनलोड कर लेना होता है। तो अलॉटमेंट लेटर अभी डाउनलोड नहीं होगा, यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है। अलॉटमेंट लेटर आपका तब डाउनलोड होगा जब आपका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, तब आप लोगों का लिंक जो है वो एक्टिव हो जाएगा। ये हमारा हो गया कि जो नोटिस आया है। साथ साथ अब आप लोगों की ज्वाइनिंग जो होगी, तो ज्वाइनिंग की डेट हम देख सकते हैं यहाँ पे। ज्वाइनिंग जो हमारी होगी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर से ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर तक रहेगी, यानी कि 24 यानी कल से ज्वाइनिंग स्टार्ट हो जाएगी कॉलेजेस में, और जो हमारी लास्ट डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर रहेगी। आप लोगों को पता है ऑप्ट आउट का लिंक एक्टिव किया गया था, तो इसी कारण ऐसे कैंडिडेट जिन्हें अपना जो अमाउंट था वो वापस चाहिए था, रिफंड चाहिए था, तो उन्होंने काउंसलिंग से ऑप्ट आउट कर लिया था। तो इस बार आप लोगों की यहाँ पे, अ, stray vacancy, special stray vacancy round की जो काउंसलिंग है उसको होने की आशंका जो है वो कम लग रही है। रीज़न आप लोगों का ये है, अगर हम एक बार सीट मैट्रिक्स पहले देख लेते हैं तो देखिए सीट मैट्रिक्स जो आप लोगों की आई थी STRAY VACANCY ROUND की, उसमें सारी कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीट मेंशन है। 200 सीट्स आप लोगों की अवेलेबल थी और जिसमें से चार सीट जो आप लोगों की अवेलेबल थी वो आपका ईएसआईसी जिनके पास आईपी वार्ड का सर्टिफिकेट है, जिपमर कराईकाल और जिपमर पौंडुचेरी जो हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। एएमयू बीएचयू में कोई सीट अवेलेबल नहीं थी STRAY VACANCY ROUND के लिए। मॉपअप राउंड तक हमारा एएमयू बीएचयू जो है वो क्लोजिंग हो गई थी उन लोगों की। अब ईएसआईसी आईपी वार्ड के लिए सिर्फ एक सीट अवेलेबल थी, जिपमर पौंडुचेरी के लिए एक सीट अवेलेबल थी, जिपमर कराईकाल जो मेडिकल कॉलेज है हमारा पौंडुचेरी का, इसमें भी दो सीट्स अवेलेबल थी। अब हमारी टोटल जो सीट अवेलेबल थी STRAY VACANCY ROUND के लिए वो हमारी टू थाउ-, टू हंड्रेड ट्वेंटी टू, दो सौ बाईस सीट अवेलेबल थी। और हम लोग अगर रिजल्ट चेक करते हैं यहाँ पे तो रिजल्ट में आप लोगों का 222 सीटों पे काउंसलिंग की गई है। जो पूरी सीट है, अभी हमारी एक भी सीट यहाँ पे वेकेंट नहीं रही है, सारी सीटों पे काउंसलिंग कराई गई है। तो SPECIAL STRAY VACANCY ROUND हमारा उस कंडीशन में होता अगर हमारी सीट जो है अवेलेबल होती। तो अभी आप लोगों का देखिए, आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है। अब जो सीट कैंडिडेट्स को मिली है वो सीट कैंडिडेट्स लेंगे या नहीं लेंगे, उसको ज्वाइन करेंगे या उस सीट को ज्वाइन नहीं करेंगे, ये कैंडिडेट्स के ऊपर है। अगर कैंडिडेट सीट ज्वाइन कर लेते हैं तो आपकी ऑब्वियस सी बात है सीट नहीं बचेंगी। अगर कैंडिडेट सीट अपनी ऑप्ट नहीं करते हैं, सीट जाके अपनी नहीं लेते हैं, उसको प्रोसीजर नहीं करते हैं उसका, तो वो सीट जो है वो आपकी वेकेंट रह जाएगी। और ये हमें एमसीसी के वेबसाइट पे ही नोटिस आएगा अगर SPECIAL STRAY VACANCY ROUND होगा तो, क्योंकि अभी तक हम देखें तो सभी सीटों पे काउंसलिंग की गई है, 222 सीटों पे काउंसलिंग हुई है। लेकिन अगर आपका सिर्फ यही कंडीशन है कि अगर कैंडिडेट सीट ज्वाइन नहीं करेंगे, सीट वेकेंट रह जाएँगी, तो आप लोगों का SPECIAL STRAY VACANCY ROUND होगा। सीट वेकेंट नहीं रह जाएँगी तो नहीं होगा। और सीट मैट्रिक्स देखिए आप लोगों की वेबसाइट पे ही आएगी, नोटिस भी काउंसलिंग का हमारा वेबसाइट पे ही आएगा। तो हम एक बार बात कर लेते हैं कट ऑफ की, क्लोजिंग कट ऑफ की। तो देखिए आप लोगों को पता है कि हमने जो प्रीवियस वीडियो बताई थी जिसमें हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई थी 595 तक बताया था जा सकती है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं ओपन कैटेगरी की जो लास्ट क्लोजिंग हुई है 596 मार्क्स पे हो गई है, 22,000 रैंक पे हमारा ऑल इंडिया कोटा क्लोज हो गया है ओपन कैटेगरी के साथ। ऐसे ही हम लोग बात कर लेते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी का भी सेम ही है, 596 पे टू ट्वेंटी टू थाउजेंड रैंक पे क्लोज हो गया है ऑल इंडिया कोटा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करते हैं तो 595 इक्वल रही है, यहाँ पे कोई चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं। रैंक वाइज थोड़ा सा डिफरेंस आया है, जो रैंक हमारी मॉपअप राउंड में 23,202 थी, वही हमारी STRAY VACANCY ROUND में 23,501 हो गई है। और हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो देखिए एससी कैटेगरी को जो लास्ट सीट अलॉट हुई है वो 454 पे अलॉट हुई है, जो हमारी शेड्यूल कास्ट होती है। और अगर हम रैंक वाइज देखते हैं तो one lakh twenty two thousand four triple four तक हमारी रैंक पहुंच गई है। एसटी कैटेगरी की बात करते हैं तो एसटी कैटेगरी में भी कोई ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं, सिर्फ एक मार्क्स का, और रैंक वाइज यहाँ पे चेंजेस देखने को मिले हैं। एसटी कैटेगरी की 423 पे लास्ट क्लोजिंग जो है हमारी हो गई है। अब हम बात करते हैं एम्स की, तो देखिए हमने जो प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को बताया था, जो हमने एक्सपेक्टेड सीट मैट्रिक्स बताई थी उसके अकॉर्डिंग, तो आप लोगों के अगर हम देखते हैं तो ओपन कैटेगरी की अगर हम लोग बात करते हैं तो 622 पे लास्ट सीट अलॉट हो गई है। और और बीसी कैटेगरी की बात करते हैं तो 610 मार्क्स पे लास्ट सीट अलॉट हो गई है कैंडिडेट को और एससी कैंडिडेट को 474 मार्क्स पे जो लास्ट सीट है वो यहाँ पे अलॉट हो गई है। और ऐसे ही हम लोग बात कर लेते हैं ईएसआईसी कॉलेजेस की, ये जो कैंडिडेट ऑल इंडिया कोटा से पार्टिसिपेट करते हैं ईएसआईसी कॉलेजेस में, तो उनकी 597 पे ओपन कैटेगरी जो है क्लोज हो गई है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी 596 पे क्लोज हो गई है। रैंक वाइज आप देख सकते हैं, रैंक वाइज यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिला है। जो रैंक मॉपअप राउंड में 22,023 थी, वही रैंक हमारी STRAY VACANCY ROUND में जाकर के बाईस हज़ार आठ सौ उनचास हो गई थी। एसटी कैटेगरी को जो लास्ट सीट मिली है 424 पे मिली है। रैंक वाइज यहाँ पे फ़र्क आप लोग देखेंगे तो देख सकते हैं एक लाख इक्यावन हज़ार तक हमारी जो E S I C all India quota था वो पहुँच गया था। आईपी वार्ड में एक सीट अवेलेबल थी, एससी कैंडिडेट ने उस पर काउंसलिंग की थी, 344 मार्क्स पे लास्ट सीट जो है वो कैंडिडेट को अलॉट हो गई थी। हम अगर बात कर लेते हैं बीएचयू जो हमारी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है या एएमयू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, तो इनमें सीट वेकेंट नहीं थी, ना ही यहाँ पे एनआरआई के लिए एएमयू में जो चलता है उनके लिए सीट वेकेंट थी और ना ही ओपन कोटा के लिए यहाँ पे सीट वेकेंट थी। जिपमर पौंडुचेरी की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जिपमर पौंडुचेरी में एक सीट अवेलेबल थी ओबीसी कैटेगरी के लिए, जिसकी लास्ट क्लोजिंग 645 पे जाकर के हो गई है। रैंक वाइज आप देख सकते हैं मॉपअप राउंड में जो रैंक थी वो 2915 थी, लेकिन STRAY VACANCY ROUND में हम देखते हैं तो 5382 तक हमारी रैंक पहुंच गई है। जिपमर कराईकल कॉलेज की बात करते हैं तो यहाँ पे दो सीट अवेलेबल थी, जिसमें से एक सीट ओबीसी कैटेगरी के लिए थी एंड एक सीट ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए थी। तो ओबीसी कैटेगरी की बात करते हैं तो कंपैरिजन अगर हम मॉपअप से करेंगे तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा कंपैरिजन आया है, 23 मार्क्स का जो कंपैरिजन है हम यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर हम बात करें तो 597 पे ओबीसी कैटेगरी जो है जिपमर कराईकल कॉलेज में क्लोजिंग हो गई है। ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं तो ईडब्ल्यूएस में भी 595 पे जो कैंडिडेट को लास्ट सीट है वो यहाँ पे कैंडिडेट को मिल गई है। तो ये हमारी पूरी क्लोजिंग है STRAY VACANCY ROUND तक की। हमने आपको अपने वीडियोस के थ्रू इन्फॉर्म भी किया था कि कट ऑफ कहाँ तक जा सकती हैं और कैसे काउंसलिंग के लिए आप लोगों को अप्लाई करना था, जो भी आप लोगों को था, क्योंकि रीशेड्यूल हो गई थी काउंसलिंग आप लोगों की। ये आप लोगों की वेकेंट सीट मैट्रिक थी, सभी सीटों पे काउंसलिंग डन हो गई है ऑल इंडिया कोटा की। अब कैंडिडेट के पास जो काउंसलिंग का ऑप्शन बचा है वो प्राइवेट सेक्टर बचा है, प्राइवेट में भी डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ बची हैं। अगर आप लोग पर्टिकुलर स्टेट वाइज करेंगे तो देखिए स्टेट में STRAY VACANCY ROUND चल रहा है, सभी स्टेट ने अपने फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं दिए हैं, उन्होंने सिर्फ चॉइस फिलिंग के लिए या ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए बुलाया है जिसमें कैंडिडेट्स को जाना है। तो ऐसे कैंडिडेट जिन्हें अभी सीट नहीं मिली है तो उनके पास सिर्फ एक डीम्ड ऑप्शन बचता है। लेकिन डीम्ड में भी देखिए आप लोगों की ये कंडीशन होती है कि आपने एमसीसी में रजिस्ट्रेशन एंड सिक्योरिटी अमाउंट जो है वो पे कर रखा हो, तो इस कंडीशन में आप लोग फिर डीम्ड के जो आप लोगों का ऑफलाइन होती है college level counselling deemed universities की, उसमें आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो अभी आप लोगों का रिजल्ट आ गया है, अभी फाइनल रिजल्ट का सिर्फ वेट करना है, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग करनी है। ज्वाइनिंग के लिए अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, उनकी टू टू सेट में आप लोग थ्री थ्री सेट में फोटो कॉपीज लेकर के चले जाइएगा, टेन नीट की फोटो कॉपी और साथ में डीडी। आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है उस कॉलेज की पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको वहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और जो भी आप लोगों के बॉन्ड्स होते हैं या मेडिकल का फिटनेस का सर्टिफिकेट होता है, आप लोगों ने कोई गैप लिया था तो गैप का सर्टिफिकेट जो होता है, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे मेन होते हैं, हमें सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होते हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के अभी आपको जा कर के अपनी ज्वाइनिंग कॉलेज में कर लेनी है। और अगर stray special stray vacancy round होगा तो ऑब्वियस सी बात है काउंसलिंग पे नोटिस डिक्लेयर किया जाएगा, क्योंकि अब तक तो फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल कंडीशन यहाँ पे नहीं लग रही है कि SPECIAL STRAY VACANCY ROUND होगा सीट को देखते हुए, लेकिन फिर भी अगर सीट कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करते हैं और वो सीट वेकेंट हो जाती है तो उस कंडीशन में SPECIAL STRAY VACANCY ROUND है ऑब्वियस सी बात होगा। तो उसके लिए नोटिस आएंगे और जब, जब भी वो नोटिस आएंगे तो हम आपको अपने चैनल के थ्रू इन्फॉर्म करेंगे। तो फ्रेंड अभी देखिए आप लोगों की 2022 की काउंसलिंग एमसीसी की ऑल इंडिया कोटा की यहीं पे डन होती है। डीम्ड यूनिवर्सिटी की प्रोसेस में है ट्वेंटी फोर्थ से ट्वेंटी एट तक, वो भी आप लोगों की डन हो जाएगी। न्यू academic सेशन का 2023 की जो डेट है एग्जाम की सेवन्थ ऑफ मे डिक्लेयर कर दी गई है। तो ऐसे कैंडिडेट जो, अ, अ, नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन लोगों को बहुत ज़्यादा ऑल द बेस्ट। आप लोग अगर गवर्नमेंट के लिए एग्जाम, गवर्नमेंट के लिए क्रैक करना चाहते हैं अपना नीट का एग्जाम, तो देखिए आप लोगों के पास 600 मार्क्स तक होने चाहिए। 600 मार्क्स में भी आप लोगों को ये है कि आप लोगों को लास्ट के राउंड में यानी कि मॉपअप राउंड में और STRAY ROUND तक जो है वो सीट कैंडिडेट्स को मिल जाती है। तो स-, और आप लोगों को अगर फर्स्ट राउंड में सीट निकालनी है तो आप लोग देख सकते हैं 600 प्लस मार्क्स कैंडिडेट के पास होने चाहिए। तो ऐसे कैंडिडेट जो गवर्नमेंट के लिए तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पे चारों राउंड की कट ऑफ यहाँ पे मेंशन है, चाहे वो ऑल इंडिया कोटा हो, आपके एम्स के कॉलेजेस हो, एम्स में हम बात करते हैं ईएसआईसी के कॉलेजेस हो या आईपी वार्ड के आप हैं तो आईपी वार्ड की भी यहाँ पे मेंशन है, या बीएचयू या एएमयू जो हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिपमर पौंडुचेरी, जिपमर कराईकाल। तो जो कैंडिडेट्स न्यू academic सेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि यहाँ पे सारी कट ऑफ आपको ईजिली मिल जाएंगी। सो यस फ्रेंड्स, यही सारी डिटेल्स थी आज के लिए। कुछ भी न्यू आप लोगों का नोटिस आता है, कुछ भी न्यू डिटेल्स आती है तो ऑब्वियस सी बात है आपको हमारे चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। NEET UG PGI से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video and friend all the very best for your NEET counselling activities and for your next new academic session 2023.